फर्स्ट बाइट की खबरे लगतार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं नमस्कार मैं हूँ आपके साथ फ्रेंड तलवार और आप देख रहे हैं फर्स्ट बाइट टीवी और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर कैराना में सपा विधायक नाहिद हसन जो हमेशा ही अपने विवादत बयानों के चलते सुर्खियों में बने रहते हैं एक बार फिर विधायक की मुश्किले काफी हद तक बढ़ चुकी हैं उनकी गिरफतारी के लिए पुलिस ने उनके घर पर दबिश डाली लेकिन घर पर विधायक नाहिद के ना मिलने से उनकी गिरफतारी रुग गई है नाहिद हसन पर SDM और CEO के साथ गाड़ी चेकिंग के दौरान अब अधुरता करने का आरोप लगा है और बताया ज़ा रहा है कि नाहिद अपनी संदिक्द गाड़ी PJP32 अपने कुछ आदमी और तमान समान के साथ परार हो चुके हैं पुलिस ने उन्हें गाड़ी के कागस दिखाने का जो सीमिस समय दिया था वो अब खत्म हो चुका है सीमिस समय शुकुरवार रात तक सीमित था और न्यायले दौरा हसन के खिलाफ चार वारंट जारी किये गए हैं जिसमें से एक सर्च वारंट है और तीन गिरफतारी वार विधायक नाहित के घर पर संदिक दिखाड़ी भी बरामद नहीं हुई हो सकता है विधायक उसी के साथ परार हो इसलिए पुलिस की ग्यारा थीमों को उनके ग्यात और अग्यात सभी ठिकानों पर दविश देने के लिए रमाना कर दिया गया है और गिरफतारी होने तक ता पर तोड़ छापे मारी जारी रहेगी जाहरे पूरे शामली जनपत की सभी जनता की सुरक्षा और मौके पर शांती व्यवस्ता बनाए रखने के लिए हजारों की संक्या में पुलिस बल पियसी परामिलिटरी बल को तैनात कर दिया है और इसी के साथ पदधिकारी इस पू पूले बैल आइकन जरूर दबाते तक कोई भी अपडेट आग से मिस्स ना हो सके नमस्कार